हेलो दोस्तों, आज एक नया डिज़ाइन बनाएँगे। ये देखें, ये कुछ इस तरह से बन के आएगा। बहुत आसान और प्यारा डिज़ाइन है, लेकिन लुक बहुत प्यारी आती है इसकी बनने के बाद। ये इसकी बैक साइड है और ये फ्रंट साइड है। इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हो, चाहे वो जेंट्स स्वेटर है, ladies sweater है, गर्ल्स स्वेटर हो या बेबी प्रोजेक्ट हो, आप किसी भी प्रोजेक्ट में आप इसे बना सकते हो। तो इसे बनाने के लिए आपको 20 के मल्टीपल में स्टिचेस चाहिए होंगे, प्लस एक एक स्टिच एक्स्ट्रा रखेंगे दोनों साइड में सिलाई का। जब आप सिलाई करो तो आपका डिज़ाइन ख़राब ना हो, इसके लिए एक्स्ट्रा स्टिच ज़रूर रखिएगा। तो बॉर्डर आप अपनी पसंद से बना लें, जैसा भी आपको पसंद हो बॉर्डर बना लीजिए। तो ये मेरा एक सेट बन चुका है। अगेन रो वन से मैं इसे दोबारा से शुरू करूंगी। तो कास्ट ऑन कर लीजिए। रो वन से हम डिज़ाइन को दोबारा से रिपीट शुरू करेंगे। तो शुरू करते हैं। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, तीन सीधे, एक, दो और तीन। यार्न ओवर करेंगे, स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे और लेफ्ट साइड को दो स्टिच बना देंगे एक साथ। तीन सीधे, एक, दो और तीन। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो उल्टे, धागा पीछे करेंगे, अगेन तीन सीधे, एक, दो और तीन। अगेन यार्न ओवर करें, स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे और दो स्टिच बना देंगे लेफ्ट साइड को एक साथ। फिर से तीन सीधे, एक, दो और तीन। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा। ये हमारा एक सेट बन गया है। अगेन एक उल्टे से दोबारा से शुरू करिएगा और इसी तरह बनाते हुए राइट साइड को कंप्लीट करिएगा। लास्ट में सिलाई वाले स्टिच को सीधा बना के रो को कंप्लीट कर लेंगे। तो ये हमारी राइट साइड जो है वो कंप्लीट हो गई है। टर्न कर लीजिए। रॉन्ग साइड सिंपल रहने वाली है, जैसा स्टिच है वैसा ही बनेगा। तो एक सीधा धागा अपनी तरफ करेंगे। अब ये सेंटर के स्टिचेस हैं, ये आठ उल्टे बनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। अगेन दो सीधे, आठ उल्टे और इसी तरह आगे बनाते जाइएगा। सिंपल है, रॉन्ग साइड में आपने जैसा स्टिच होगा वैसा ही बनाना है। तो ये मेरी रॉन्ग साइड जो है वो कंप्लीट हो गई है। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे।
स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, तीन सीधे, एक, दो, तीन। पहले हमने लेफ्ट साइड को दो स्टिच एक साथ बनाए थे, अब हम राइट साइड को दो स्टिच एक साथ बनाएंगे। तो तीन सीधे, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, यार्न ओवर, तीन सीधे, एक, दो, तीन। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो उल्टे, एक, दो, अगेन तीन सीधे, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, यार्न ओवर, तीन सीधे, धागा अपनी तरफ करें और एक उल्टा। अगेन एक उल्टे से रिपीट शुरू करें और इसी तरह राइट साइड को कंप्लीट कर लें। लास्ट में सिलाई वाले स्टिच को सीधा बना के रो को कंप्लीट कर लेंगे। तो ये हमारी राइट साइड जो है वो कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड बना लें, सेम रहेगा, जैसा स्टिच है वैसा ही बनाते जाएंगे। तो रॉन्ग साइड कंप्लीट हो गई है, टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, तीन सीधे, एक, दो, तीन, यार्न ओवर करेंगे, स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेके लेफ्ट साइड को दो स्टिच बना देंगे एक साथ, तीन सीधे, दो उल्टे, तीन सीधे, यार्न ओवर, स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे और लेफ्ट साइड को दो स्टिच बना देंगे एक साथ, तीन सीधे, एक उल्टा। ये हमारा सेट बन गया है। अगेन इसी को रिपीट करते जाइएगा और इसी तरह बनाते हुए राइट साइड को कंप्लीट कर लीजिएगा। रॉन्ग साइड बना लें, सेम रहेगा, जैसा स्टिच है वैसा ही बनने वाला है। तो यहाँ पे मैंने रॉन्ग साइड जो है वो कंप्लीट कर ली है, जैसा स्टिच था वैसा ही बनाया है उसे। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, तीन सीधे, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, यार्न ओवर, तीन सीधे, एक, दो और तीन। अगेन दो उल्टे, धागा पीछे करेंगे। अब हमारे पास ये जो हमारे एट स्टिचेस हैं, इन्हें हम केबल बनाएंगे। केबल हम यहाँ पे लेफ़्ट साइड को बनाएंगे। तो लेफ़्ट साइड की केबल के लिए चार स्टिच लें, एक, दो, तीन, चार। इन्हें आप अपनी तरफ रखिएगा और पहले चार स्टिच सीधे बना लें। अब ये जो हमारे फ्रंट में स्टिच रखे थे, इन्हें वापस ले लेंगे और इन्हें भी आप इसी तरह से सीधा बना दें। तो ये हमारी लेफ्ट साइड को केबल बन गई है आठ स्टिचेस की। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा, और फिर से अगेन रिपीट करिएगा एक उल्टे से शुरू करके। इसी तरह रिपीट करते हुए आपने राइट साइड को कंप्लीट कर लेना है। टर्न कर लीजिए, रॉन्ग साइड सेम रहेगी, जैसा स्टिच है वैसा ही बनाइएगा। तो रॉन्ग साइड मैंने जैसा स्टिच था वैसा ही बनाया है। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, तीन सीधे, एक, दो, तीन। यार्न ओवर करेंगे, स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे और लेफ्ट साइड को दो स्टिच बना देंगे एक साथ, तीन सीधे, दो उल्टे, अगेन तीन सीधे, एक, दो और तीन। अब यहाँ पे हमने यहाँ पे पहले केबल बनाई थी, लेकिन अब हम यहाँ पे दोबारा से फिर से नेट बनाएंगे, सेम नेट जैसे हमने यहाँ पे बनाया है फर्स्ट वाले सेट में। तो यार्न ओवर करें, स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे और लेफ्ट साइड को दो स्टिच बना देंगे एक साथ। अगेन तीन सीधे, एक, दो और तीन। धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा और अगेन फिर से एक उल्टे से रिपीट शुरू करें और इसी तरह बनाते हुए राइट साइड को कंप्लीट कर लें। रॉन्ग साइड सेम रहने वाली है, जैसा स्टिच है वैसा ही बनाइएगा। तो रॉन्ग साइड कंप्लीट हो गई है। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, तीन सीधे, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, यार्न ओवर, तीन सीधे, अगेन दो उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन सीधे, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, यार्न ओवर, तीन सीधे, अगेन एक उल्टा और फिर से दोबारा से एक उल्टे से दोबारा शुरू करिएगा और इसी तरह बनाते हुए राइट साइड को कंप्लीट कर लीजिएगा। टर्न कर लीजिए, रॉन्ग साइड सेम रहने वाली है, जैसा स्टिच है वैसा ही बना ले। रॉन्ग साइड कंप्लीट हो गई है, टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, एक उल्टा, तीन सीधे, यार्न ओवर, स्लिप करेंगे दो स्टिच वापस सिलाई में लेंगे और लेफ्ट साइड को दो स्टिच बना देंगे एक साथ, तीन सीधे, दो उल्टे, तीन सीधे, यार्न ओवर, स्लिप करेंगे दो स्टिच वापस सिलाई में लेंगे और लेफ्ट साइड को दो स्टिच बना देंगे एक साथ। अगेन तीन सीधे और एक उल्टा। अगेन एक उल्टे से शुरू करिएगा और इसी तरह रिपीट करते हुए राइट साइड को कंप्लीट कर लीजिएगा। टर्न कर लीजिए, रॉन्ग साइड सेम रहने वाली है, जैसा स्टिच है वैसा ही बना लें इसे। सो रॉन्ग साइड कंप्लीट हो गई है, टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा। अब हमने जैसे यहाँ पे केबल बनाई थी चार चार स्टिचेस की, अब वो वाली केबल हमारी यहाँ पे बनेगी फ्रंट में फर्स्ट वाले सेट में। तो सेम रहेगा, चार स्टिच लेंगे, एक, दो, तीन और चार। इन्हें फ्रंट में रखिएगा और पहले चार स्टिच सीधे बना लें, एक, दो, तीन, चार। अब ये फ्रंट वाले स्टिच वापस ले लें और इन्हें भी आप सीधा ही बनाइएगा। अगेन दो उल्टे बनाएंगे, तीन सीधे, दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, यार्न ओवर, तीन सीधे, एक उल्टा और अगेन फिर से रिपीट करिएगा, एक उल्टा बनाइएगा और लेफ्ट साइड की केबल बनाते हुए आपने राइट साइड को कंप्लीट करना है। रॉन्ग साइड सेम रहने वाली है, जैसा स्टिच है वैसा ही बनाएंगे। तो एक सीधा, आठ उल्टे, दो सीधे, आठ उल्टे, अगेन फिर से दो सीधे आएंगे आपके पास, तो दो सीधे आठ उल्टे करते हुए आपने रॉन्ग साइड को कंप्लीट कर लेना है। टर्न कर लीजिए। यहाँ पे हमारा डिज़ाइन जो है वो कंप्लीट हो चुका है। ये देखें दो रिपीट में ये कुछ इतना बन के आया है। इसी तरह से अगेन बनाते जाइएगा, रो वन से दोबारा से रिपीट करते जाइएगा, डिज़ाइन आगे कंटिन्यू बनता जाएगा। तो डिज़ाइन कैसा लगा मैसेज कीजिएगा, पसंद आए हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा मेरे चैनल को। और अगेन फिर से रो वन से डिज़ाइन को शुरू करेंगे। तो एक बार देख लें, रो वन स्लिप करेंगे, एक उल्टा, तीन सीधे, यार्न ओवर, स्लिप करेंगे, दो स्टिच वापस सिलाई में लेंगे और लेफ्ट साइड को दो स्टिच बना देंगे एक साथ, तीन सीधे, दो उल्टे, एक, दो, धागा पीछे करें, तीन सीधे, दो स्टिच बनेंगे हमारे लेफ्ट साइड को एक साथ। तो यार्न ओवर कर लें, स्लिप करेंगे, दो स्टिच वापस सिलाई में लेंगे और लेफ्ट साइड को दो स्टिच बना देंगे एक साथ, तीन सीधे और अगेन फिर से दो उल्टे बनाइएगा और इसी तरह बनाते हुए आप राइट साइड को रो वन को दोबारा से रिपीट शुरू कर लीजिएगा। तो आगे ये नेक्स्ट बनता चला जाएगा। अब यहाँ पे एक छोटा सा टिप शेयर करूँगी आपके साथ। जब हम, जब भी हम एक सीधा स्टिच बनाने के बाद एक उल्टा स्टिच बनाते हैं तो ये जो हमारी राइट साइड वाला स्टिच होता है, सीधा वाला स्टिच होता है, वो थोड़ा इस तरह से बबली सा बन के आता है। प्रॉपर ये सीधा बन के नहीं आता है। जिस तरह से हम एक उल्टे के बाद सीधा स्टिच बनाते हैं तो ये देखें ये कितना अच्छी तरह से बन के आया है। लेकिन एक सीधे के बाद जब हम उल्टा स्टिच बनाते हैं तो ये कुछ इस तरह से उठ के आता है बना हुआ, प्रॉपर नहीं बन के आता है, सीधा बन के नहीं आता है सारे स्टिचेस की तरह। तो उसके यहाँ पे ये देखें ये बिल्कुल ठीक आया है। ये मेरी ये वाली रो देखें, ये बिल्कुल ठीक आई है बन के।
ये वाली जो है ये इस तरह से बन के नहीं आई है। उसके लिए आपको क्या करना है, जब भी आप बनाओगे, जब आप यहाँ पे ये मेरा जैसे यहाँ पे ये एक उल्टा स्टिच है मेरा यहाँ पे लास्ट में, इसी में देख लेते हैं। ये देखें, एक सीधे के बाद एक उल्टा स्टिच है ये मेरा। तो जब आप एक सीधा स्टिच बनाओगे तो यान को अपनी तरफ करने के बाद ये जो हमारा उल्टा वाला स्टिच है इसे आप इस तरह से बैक लूप से बनाइएगा, इस तरह से, यहाँ से नहीं बनाइएगा, यहाँ से बैक लूप से बनाइएगा। जब आप इसे बैक लूप से बनाओगे तो ये प्रॉपर दोनों जो स्टिचेस हैं वो सेम आएंगे बनके। जिस तरह से हमारा ये फ्रंट का स्टिच है वैसे ही ये बन, बन के आएगा। इस तरह से ये लूज स्टिच नहीं बन के आएगा, तो प्रॉपर बनेगा। तो आप इस तरह से ट्राई करिएगा जब भी आप एक सीधे के बाद एक उल्टा स्टिच बनाओगे तो। और डिज़ाइन के लिए जैसे हम यहाँ पे ये नेट बना रहे हैं उसके बाद केबल बना रहे हैं, तो आप यहाँ पे चाहो तो काउंट कर सकते हो या फिर मार्कर लगा सकते हो कि आपको कितनी लाइंस बनानी है, या फिर आप मार्क कर सकते हो। ये देखें, एक दो तीन चार पाँच छः और सात, ये मेरा सेवन्थ, ये यहाँ पे यार्न ओवर सेवन्थ बना है। एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात बार जब आप नेट बना लोगे फिर उसके बाद आपने केबल बनानी है। अगेन फिर से यहाँ पे ये मेरी सेकंड साइड है, जहाँ पे यहाँ पे भी मैं काउंट करूँगी तो एक दो तीन चार पाँच, दो रो बार और बार बनाऊंगी नेट, नेट वाली रो को दो बार और बनाऊंगी और उसके बाद फिर अगेन मैं यहाँ पे इस तरह से केबल बनाऊंगी। आप चाहो तो मार्कर लगा लीजिए अगर आपको कंफ्यूजन होती है, या फिर आप इस तरह से भी इसे काउंट कर सकते हो, एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात। सातवीं नेट बनने के बाद फिर आपने केबल बनानी है लेफ्ट साइड को। तो ट्राई ज़रूर करिएगा और प्लीज़ भूलिएगा नहीं, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब का बटन दबाइएगा। Thank you.